हेलो फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? अब आगे वो शख्स पाखी को अपनी गोद में उठाकर कार में बैठता है और उसको लेकर हॉस्पिटल में चला जाता है। वो जल्दी से उसको उस पार्ट के अंदर दाखिल कराता है। डॉक्टर पाखी को चेक करते हैं और अपना सिर्फ ना में हिला देते हैं। तीन साल बाद एक घने जंगल में जहां पर एक शख्स जिसके आसपास बहुत ही खतरनाक बिल्कुल किसी दल के जैसे और फैला हुआ था, वो उस सन्नाटे भरी जंगल के बीचों बीच चेयर डाले बैठा हुआ था। उसके हाथ में सिगरेट और दूसरे हाथ में एक शराब का गिलास था। तभी उस शांति को एक आवाज़ खत्म करती है जो कि किसी के सीखने की थी। कुछ बॉडीगार्ड के साथ दो आदमी आते हैं जो कि खुद की जान की दुहाई दे रहे थे, बचने के लिए नहीं, मरने के लिए। सर सर हमें छोड़ दीजिए, हमसे गलती हो गई, हम आगे से ऐसी गलती नहीं करेंगे। जी सर, हम बस अपने परिवार के लिए स्वास्थ्य हो गए थे, उनके अच्छे भविष्य के लिए हमने आज से गद्दारी करने की ज़रूरत की, प्लीज़ हमें माफ़ कर दीजिए। वो शख्स अपनी गिलास में बची हुई शराब का दूध पीता है और उसकी लाश को अपनी उंगली में घुमाते हुए शख्स के पास आता है और उसके चेहरे पर जोर से उस गिलास के साथ वार कर देता है, जिससे उसके लाश के टुकड़े उस शख्स के मुंह में छुप जाते हैं। मुझे परिवार का नाम लेकर दिखाई देने वाले लोगों से सख्त नफरत है। ये जो परिवार प्यार वगैरह शब्द है ना, ये बहुत ही कमज़ोर शब्द है। इंसान को खोखला कर देते हैं, उसकी सोचने समझने की शक्ति खत्म कर देते हैं और मुझे ये सब कुछ बिल्कुल नहीं पसंद। ये बोलकर वो अपने घर को इशारा करता है। उसके गार्ड क्षमा चाहते हैं और दो बड़े बड़े कंटेनर लेकर आते हैं। वो दोनों शख्स की आंखें चौड़ी हो जाती है। वही वो दोनों कार्ड उनके ऊपर वो कंटेनर में भरा हुआ पेट्रोल छिड़क देते हैं। नहीं कर नहीं सर, प्लीज़ प्लीज़ हमें बख्श दीजिए, प्लीज़ हमें बख्श दीजिए, हमें एक और मौका दीजिए, हम हम वादा करते हैं आगे से कभी ऐसा काम नहीं करेंगे। वो शख्स अपनी खत्म हो चुकी सिगरेट को फेंकता है और एक नई सिगरेट निकाल कर उसको लाइटर के मदद से चलाता है और फिर उसके दो कुछ लेकर उस सिगरेट को उन दोनों के ऊपर फेंक देता है, जिससे वो दोनों एक ही पल में जल जाते हैं। रणविजय शेखावत गलती करने वालों को दूसरा मौका नहीं देता। मेरी डिक्शनरी में माफ़ी शब्द का उपयोग क्या उसकी कोई परिभाषा ही नहीं है। ये बोलकर रणविजय उस लाइटर में चल रही आपको देखता है, वह उसको अपने हाथ से बुझा देता है और फिर अपनी चश्मा लगाकर वहां से चला जाता है। सर को क्या हो गया? यह इन तीन सालों में पहले से भी ज़्यादा पत्थर दिन और बहुत ही सादा क्रूर बन गए हैं। होता है होता है, जब हम किसी को टूट कर चाहे और फिर उससे जुदा होना पड़ेगा तो ऐसे ही होता है। मतलब सर किसी से प्यार करते थे क्या? प्यार नहीं, सनक भरा प्यार। इनका प्यार पूरा सनकी था। लोगों की खुशियां दूसरे लोग गुजारते हैं, लेकिन सर ने अपनी खुशियां अपने हाथों से उजाड़ी हैं।
सब उस गार्ड को देखते हैं जो रणविजय का पर्सनल बॉडीगार्ड था। उसको सीन दीजिए कि ज़िंदगी के हर पहलू का पता था, यहाँ तक कि पाखी के बारे में भी। तो क्या आप सर हमेशा के लिए ऐसे ही रहेंगे कि उनके दिल में फिर से कोई भी दया भावना नहीं आएगी? वो बॉडीगार्ड एक गहरी सांस लेते हुए अंडरस्को, जो इस डेविल को इनोसेंट प्रिंस में बदला था, जब वो ही नहीं है तो इनके डेविल से प्रिंस बनने का सवाल ही पैदा नहीं होता। अब तो बस कोई करिश्मा हो सकता है जिसे सिर्फ़ वापस से प्रिंस बन जाए डेविल को छोड़कर। अंडरस्को, शेखावत विला में। रणविजय अपने विला में आता है तो गार्ड उसके लिए दरवाज़ा खोल देते हैं। यह ओल्ड शेखावत मिला नहीं था, बल्कि यहाँ रणविजय सिर्फ़ और सिर्फ़ अकेला रहता था। इन तीन सालों में बहुत कुछ बदल गया था, सब रिश्ते भी, रणविजय का व्यवहार भी। रणविजय ने तीन साल पहले ही अपने लिए अलग फ़िल्म बना लिया था, जो विला कम बल्कि नर्क का द्वार ज़्यादा लगता था, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें ऐसी थी जो इस पूरे रूम को और इसका इंटीरियर बहुत ही सादा कृपी था। रणविजय अपने रूम में जाता है और फ्रेश होकर बेड पर लेट जाता है, लेकिन बार पड़ते हैं उसकी आँखों के सामने एक प्यारा सा मासूम सा चेहरा आ जाता है, जिसको जून पिक्चर देखना नहीं चाहता था। वो गुस्से में अपनी आँखें खोलता है और अपनी रूम में बने हुए बार में चला जाता है। वो वहाँ पर शराब पीने लग जाता है। थोड़ी ही देर में वो पूरी तरह नशे में खुद हो चुका था, तभी उसको किसी के प्यार से हँसी की आवाज़ आती है। रणविजय उसे और देखता है जहाँ पर उसको पड़ी दिखाई देती है, बहुत ही प्यारी लाल रंग की साड़ी में किसी दुल्हन की तरह सजी हुई। ओल्ड मैन, ये बैड हैबिट होती है, इस तरह से ड्रिंक नहीं करते, आपको पता है ना? ओल्ड मैन, आप वादा करो आप पाखी से कभी अलग नहीं होंगे। तभी रणविजय को पाखी का वही अक्स दिखाई देता है जिसमें वह रो रही थी। उसकी आँखों में आँसू थे, उसका चेहरा पूरी तरह से लाल था। इसमें मेरा क्या? रणविजय अपनी हाथ में पड़ी बोतल को खींचकर उसे अक्ष की ओर मारता है तो वो शख्स वहाँ से गायब हो जाता है। ये देखकर रणविजय जोर से चिल्लाते हुए, अगर मेरी ज़िंदगी से चली गई हो तो मेरी यादों में रहने का क्या मतलब है? मैं नहीं करना चाहता तुमको याद, मैं नहीं देखना चाहता तुम्हारे ख्वाब, इसीलिए इसीलिए मैंने सोना बंद कर दिया है। जब तुम मेरी ज़िंदगी से इतनी दूर चली गई हो तो फिर अपनी यादों को भी अपने साथ क्यों नहीं लेकर जाती? क्यों पाखी, क्यों? ये बोलकर वह वहीं पर बेहोश होकर गिर जाता है। आई आई मिस यू पाखी, मुझे तुम्हारी बहुत याद आती है, मुझे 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 तुमसे मिलना है। रणविजय अपनी नींद में भी पाखी को याद करते हुए है फर्श पर सो जाता है। यही थी रणविजय की पिछले तीन सालों की ज़िंदगी। उसने पूरी तरह से सभी से नाता तोड़ लिया था, अपने इस हेल्प को ही अपनी दुनिया बना लिया था। अंडरस्को राठौर विला में सरिता जी तैयार होकर नीचे आती है तो रोशनी उनके सामने आरती लेकर जाते हैं। सरिता जी उस आरती को देखती है और फिर रोशनी को, माँ आरती ले लीजिए। रोशनी, आपको अच्छे से पता है कि हम इनकी ना तो आरती में शामिल होते हैं और ना ही इनकी आरती लेने में, तो फिर अब हर रोज हमें एक ही बात बार बार क्यों बोलती हो जब आपको उसका परिणाम पता है?
माँ, इस तरह से भगवान से नाता तोड़कर कैसे सही बात हो सकती है? जो भी उन्होंने किया है कुछ सोच समझ कर ही किया होगा ना? सरिता जी रोशनी को बहुत ही तीखी नज़रों से घूरते हुए सही अच्छा ये तुम ना ही बोलो रोशनी, तो अच्छी बातें तुम्हें भी पता है कि क्या हुआ क्यों हुआ, हमारा मुख लगाने की जरूरत नहीं है, हम पुरानी बातों को नहीं निकालना चाहते हैं। और रही बात आरती की, वो भगवान जी की मूर्ति को देखते हुए हमारी जिंदगी की एक सबसे बड़ी खुशी थी, एक सबसे प्यारी चीज़ थी जो इन्होंने हमसे पहले ही छीन ली है, तो अब हमसे और क्या छीनेंगे, हमारी ही साँसें छीने गए ना छीन लेने दीजिए, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हमें जिससे फ़र्क पड़ता था। लेकिन सरिता जी आगे कुछ नहीं कह पाती क्योंकि उनका गला चुका था। वो किचन में जाती हैं और नाश्ता देखने लग जाते हैं। वहीं रोशनी की आंखों में आंसू आ जाते हैं। ऐसा नहीं था कि उसकी ही सासू माँ ने उसको इन तीन सालों में कभी किसी चीज़ के लिए दोषी ठहराया जा फिर उसके साथ बुरा व्यवहार किया, लेकिन कभी कभी उनके शब्द थोड़े से सख्त हो जाते थे और रोशनी को भी पता था कि इन सब की बस आ रही है। अभिजीत जी वहां पर आते हैं और उसके सिर पर हाथ फिरते हुए, बेटा आपको पता है ना आपकी सासू माँ का ये पाखी से बहुत प्यार करती थी और जब भगवान ने उनकी पाखी के साथ इतना बड़ा अन्याय किया। रोशनी अपनी भरी हुई आंखों से, पापा क्या आप हमको कसूरवार नहीं मानते?
कसूरवार मानने के लिए कोई कसूर भी किया होना चाहिए रोशनी, हमें आपसे कोई भी गिला शिकवा नहीं है, जो कुछ हमारी पाखी के साथ हुआ शायद वह उसका नसीब था, हम उसमें आपको कोई दोष नहीं देंगे, आप सब तो हमारी खुशी का एक दूसरा पहलू हमारी जिंदगी में।
उन्होंने इतना कहा ही था कि तभी एक तीन साल का बच्चा जो कि दिखने में बहुत ही ज़्यादा क्यूट और बहुत ही ज़्यादा चाबी चाबी था, वह आता है, उसके हाथ में एक खिलौने वाली ग्रंथि, वह जाकर अभिजीत जी के पैर पर उसके उनको रखते हुए, हैंडसम दादू वरना इंस्पेक्टर वरुण आपको गोली मार देगा। अभिजीत जी तने का नाटक करते हुए, अरे इंस्पेक्टर वरुण हमें माफ़ कर दीजिए, लेकिन हमने कोई गलती नहीं की, आपके कानून के हिसाब से आप एक निर्दोष के ऊपर गोली नहीं चला सकती। ये बोलकर खोज को अपनी गोद में उठा लेते हैं और उसके नाक को खींचते हुए, हमारा शैतान इंस्पेक्टर जब देखो अपने दादू को परेशान करता है, अपने पापा को भी तो परेशान करो। वरुण मुंह बनाते हुए, फायदा क्या है पापा ना बिल्कुल किसी शहर की तरह है, वो कभी नहीं डरते, मैं जब भी उनका डरने जाता हूँ उल्टा वही मुझे अपनी उन दो बड़ी बड़ी आंखों से डरा देते हैं। अच्छा तो हम शेर हैं जिनकी आंखों से आपको डर लगता है।
पीछे से अंश आते हुए कहता है तो वरुण अपना चेहरा अपने दादू की गर्दन में छुपाते हुए, दादू वरुण को बचाए, हेड इंस्पेक्टर आ गए हैं, वह आपके इस क्यूट से इंस्पेक्टर को रेस्ट कर लेंगे, भाग यहाँ से। ये बोलकर वह अभिजीत जी के सीने पर वो करता है तो अभिजीत जी हंसकर वहां से डाइनिंग टेबल पर आ जाते हैं। यही उनके तीन सालों के घर की खुशियां थी। हालांकि पाखी के जाने का दुख इन सभी को था, लेकिन वरुण के रूप में मिली हुई खुशियों का भी उन्होंने पूरा आदर सम्मान किया था।
निर्मला जी जो ये सब कुछ देख रही थी उनकी आंखें भर जाती है। प्रतीक जी अपनी पत्नी को गले से लगाते हुए, आपकी आंखों में यह नमी निर्मला जी।
हमारी पाखी भी ऐसे ही शरारत करती थी, आपको पता है ना कि वह भी ऐसे ही सुबह सुबह उठकर पूरे घर में हल्ला मचा देती थी, उसको जो चीज़ चाहिए होती थी वह चाहिए होती थी, तब उसकी खुशी का कितना ध्यान रखते थे ना।
प्रतीक जी की आंखों में भी आंसू आ जाते हैं, वह भी प्यार से वरुण की तरफ देखते हैं और फिर पाखी की फोटो की ओर जो कि उसे हाल के पीछे पीछे लगे हुई थी, उसे पर एक वरमाला लगा रखी थी। शायद किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। निर्मला जी हमारी हाथों में ही अपनी पहली सांस ली थी और हमारे बिना अपनी आखिरी। वो दोनों की आंखें फिर से नाम हो जाते हैं। वही इन सबसे दूर एक खुशियों का पिटारे से भरे घर में जहां पर एक छोटा सा बच्चा इधर से उधर बंदरों के जैसे कूद रहा था, वही उसके पीछे सीन शख्स थे, उसको मनाते हुए फिर रहे थे। बाबा शांत हो जाए, आप इस तरह से उछल कूद क्यों कर रहे हो? आपको पता है ना कि अगर आपको चोट लग गई तो सर हमारी नौकरी से निकाल देंगे। मुझे दूध नहीं पता, मुझे बस मेरी मामा अच्छे मिलना है, मुझे मेरी मामा के पास लेकर जाओ वरना मैं अच्छे ही चल को टोल खोल दूंगा। उनमें से एक लड़की को हंसी आ जाती है, वो उसे बच्चों को एक ही झटके में अपनी कोर्ट में उठा लेती है और उसके कान को मरोड़ते हुए, अच्छा जी अगर आप में खुद की पेंट पहनने की तो हिम्मत नहीं है और पूरे घर को तोड़ने फोड़ने की बातें कर रहे हो, गैंगस्टर हो गया। वो बच्चा अपने कान को छुड़ाना है और प्यारा सा पूछ करते हुए, गैंगस्टर नहीं समीर डेविल है, डेविल्स में कौन डेविल है यहाँ पर? सीढ़ियों से उतर रहा एक शख्स जो कि अपने कोट के बटन लगा रहा था, वह अपनी बहुत ही सख्त आवाज में बोलता है। समीर उसकी ओर देखता है और फिर मुंह बना लेता है। उसे शख्स ने एक बहुत ही ज़्यादा तेज और बहुत ही रूड और अपनाया हुआ था, जिसको देखकर वो दो सर्वेंट जो अभी अभी समीर के पीछे भाग रहे थे वो जल्दी से डाइनिंग एरिया में आ जाते हैं और नाश्ता लगा देते हैं। वो लड़की इससे पहले कि अपने नाश्ते की एक बाइट लेती कि तभी वहां पर कुछ शोर होता है। वो लड़की बाहर आकर देखती है तो एक शख्स था जो कि उसके विला के सामने जोर जोर से हल्ला मचा रहा था। नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, आपकी मनमानी नहीं चलेगी, एसपी कॉरपोरेशन हाय हाय। वो शख्स उन सबके सामने जाता है तो उसकी आंखों पर से ही वो सभी धरना देने वाले चुप कर जाते हैं, लेकिन उनमें से एक लड़की उठाती है और उसको देखते हुए, आपकी यह मनमानी नहीं चलेगी, आप हम सबको ऐसे बिना नोटिस के आपकी कंपनी से नहीं निकल सकती, हम वहाँ के बहुत ज़्यादा पुराने वर्कर हैं, मुझे काम से मतलब है, बेकार लोगों से नहीं, अगर तुम लोग ठीक से काम करते ना तो मुझे ऐसे लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन आप हमारे बारे में भी सोचिए, हमारे घर में छोटे छोटे बच्चे हैं, अगर कल को आपके साथ कुछ दुर्घटना हो जाए और आपके बच्चे को कुछ हो। लेकिन इससे आगे वो शख्स कुछ नहीं बोल पाता क्योंकि उस शख्स ने उसके बाजू में गोली मार दी थी। सब लोग ये देखकर हैरान हो जाते हैं। वही समीर और अंशु एक दूसरे को देखते हुए। अब आगे इस तरह से गोली चलाने के कारण वहां पर हल्ला मच जाता है, सभी उसे विल को छोड़कर भाग जाते हैं। वही वो शख्स उसके पास आता है और उसे औरत के बालों को पकड़कर ऊपर खींचते हुए, तुम उस पोजीशन के लायक नहीं थी, तुमने ये जॉब किसी का बिस्तर गर्म कर कर ली थी और अब तुम्हें प्रमोशन चाहिए था। तुम्हें लगा कि कोई नया सीईओ आएगा जिसके साथ तुम अपनी वही डर्टी टिक खेल कर उसको अपने जाल में फंसा लोगी और प्रमोशन पाल होगी, लेकिन अफसोस, वो शख्स उसके बालों को छोड़कर उसे पीछे धकेलते हुए तुम्हारी किस्मत की वजह से कंपनी की सीईओ एक लड़की बनी जाने की पंखुड़ी कपूर।
पंखुड़ी फिर से औरत की तरफ़ देखती है और इसके गले को पकड़ते हुए पंखुड़ी कपूर की ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा मायने अगर कोई रखता है तो वह है मेरा बेटा समीर, और तुमने उसको ही खुला बुरा भला कहने की हिम्मत की और मुझसे यह आस रख रही हो कि मैं तुमको छोड़ दूँगी नहीं बेबी, यह पंखुड़ी कपूर की अदालत है, यहाँ पर किसी भी गलती का सजा देने के लिए उसकी सुनवाई नहीं हुई जाती, सीधा उसको सजा दी जाती है, माइंड it.
ये बोलकर पंखुड़ी अपनी आँखों में चश्मा लगा दी है और कार में बैठकर वहाँ से चली जाती है। हो जाते जाते अपने एक परिवार को इशारा कर जाती है कि इस लड़की को वहाँ से निकाल दे। कुछ देर में पंखुड़ी की कर एक बड़ी सी बिल्डिंग के सामने आकर रुकती है। पंखुड़ी बहुत ही ज़्यादा रोब के साथ उस बिल्डिंग के अंदर आती है। उस बिल्डिंग में पहले से उसके स्वागत के लिए लोग खड़े थे।
वेलकम, मैं आपका आपकी इस कंपनी में स्वागत है। पंखुड़ी थोड़ी सख्त आवाज़ के साथ। जब कंपनी मेरी है तो फिर मुझे मेरी ही कंपनी में आने का स्वागत देने की क्या ज़रूरत। तुम्हें पता है तुम लोगों ने अपनी ज़िंदगी का बहुत ही कीमती आधा घंटा सिर्फ़ मेरे वेलकम पार्टी के लिए बर्बाद कर दिया और मुझे टाइम खराब करने वाले लोग बिल्कुल नहीं पसंद, सो आगे से ध्यान रखना चाहे। यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर भी क्यों ना आ रहा हो, लेकिन तुम लोगों को अपना काम नहीं छोड़ना। मुझे कामचोर लोगों से सख्त नफरत है। आप लोगों ने आज इस जगह पर मेरा स्वागत करने के लिए खड़े हो जस्ट बिकॉज़ आप सब लोग अपने काम के प्रति लगन और मेहनत रखते हो, वरना उन पचास लोगों में आपका भी नाम शामिल होता।
ये बोलकर वह अपने केबिन में चली जाती है और अपनी पीए पीए से पूरे कंपनी की फ़ाइल मंगवा लेती है। उसे का के हाथ में कम से कम पंद्रह फ़ाइल सी पंखुड़ी उसको अपनी टेबल पर रख आती है और फिर से सख्त आवाज़ में, इस कंपनी के जितने भी शेयर होल्डर हैं उनको आधे घंटे में मीटिंग हॉल में बुलाओ और साथ ही साथ एक नोटिस भी दो कि अगर किसी ने एक सेकंड की भी देरी की ना तो फिर उसका इस कंपनी से सारी पार्टनरशिप खत्म हो जाएगी। उसकी पीए जाने की अंशु जल्दी से भागकर बाहर जाती है और उसे कंपनी के एचआरसी कांटेक्ट कर कर सभी मेजर शेयर होल्डर्स की लिस्ट ले लेती है, वो सबको इन्फॉर्म कर देती है।
आधे घंटे बाद मीटिंग हॉल में पंखुड़ी अपने उसी एक्सवैक्स भरे औरों के साथ मीटिंग हॉल में दाखिल होती है कि वह लड़की थी, लेकिन उसने जो औरों पर्सनैलिटी कैरी की हुई थी सब उसके सामने झुकने के लिए मजबूर थी। उसकी इज़्ज़त में अपने आप ही खड़े हो जाते हैं। पंखुड़ी किसी पर ध्यान नहीं देती और मेन चेयर पर बैठ जाती है। आप सबको पता तो चल गया होगा कि मैं अब इस कंपनी की नई सीईओ हूँ और मेरे काम करने का तरीका भी आप सबको पता ही है, तो मैं ज़्यादा बातें घूमने में विश्वास नहीं रखती, सीधा में पॉइंट पर आते हैं।
ये बोलकर वो अंशु को इशारा करती है तो अंशु हाँ मैं सर हिला देती है और एक पिटी जो बड़ी सी स्क्रीन पर शो होती है सब लोग उसकी तरफ़ देखते हैं।
जैसा आप सबको पता है कि यह कंपनी पिछले दो सालों से प्रॉफिट कम और लॉस ज़्यादा कमा रही है, जबकि इसको प्रॉफिट नंबर बंद होना चाहिए था। क्या आप लोगों को इसका कारण पता है? इससे पहले कि कोई जवाब देता, उसे पहले ही मीटिंग का दरवाज़ा खुलता है। पंखुड़ी उसे शख्स को बिना देखे ही अपनी सकता आवाज़ में, गेट आउट। वो शख्स जो अंदर आया था वो खुद को कुछ ज़्यादा ही ठीक मार रहा था। वो फिर भी आकर चेयर पर बैठ जाता है और पंखुड़ी की तरफ़ देखते हुए, हम इस मीटिंग में आकर आपकी मीटिंग की शान बढ़ाए हैं तो इसमें ज़्यादा उछलने की ज़रूरत नहीं है। लड़की हो, लड़की बनकर रहो, ज़्यादा लड़कों वाले कपड़े पहनकर खुद को बहुत समझाने की गलती मत करना। पंखुड़ी को गुस्सा आ जाता है, वो उसके पास जाती है और उसकी शर्ट को अपने हाथ से पकड़कर खड़ा करती है और एक खींचकर थप्पड़ मार देती है, जिससे वहाँ पर बैठे सभी लोग हैरान हो जाते हैं। मिस्टर मेहरा, मुझे तुम्हारी बैकग्राउंड हिस्ट्री सब चीज़ों के बारे में पता है। अगर तुम्हें लगता है कि इन सब वजह से मैं तुमसे डर जाऊँगी या फिर तुम्हारी जी हजूरी करूँगी तो वह तुम्हारी गलतफहमी है। आइंदा से मुझे मेरी कंपनी के आसपास तुम नहीं दिखना चाहिए। अगर देखोगे तो मैं ना कोर्ट जाऊँगी, ना ही पुलिस के पास। तुम्हारा फैसला मैं खुद करूँगी और मेरा किया हुआ फैसला तुम्हें अच्छा नहीं लगेगा तो इसीलिए तुम्हारी इज्जत इसी में है कि खुद चले जाओ। मिस्टर मेहरा हाथ रखते हुए, शेर, तुमने अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती कर दी। लड़की, यह थप्पड़ तुम्हें बहुत महँगा पड़ेगा। सस्ती चीजें का शौक भी नहीं है पंखुड़ी कपूर को। ये बोलकर को फिर से मीटिंग चालू कर देती है। वहीं मिस्टर मेहरा वहाँ से अपनी बेइज्जती का खुद पीकर चले जाते हैं। शायद पंखुड़ी को नहीं पता था कि यह उसकी ज़िंदगी की एक बड़ी गलती भी साबित हो सकती है या फिर एक बड़ा मौका भी, यह तो आने वाला समय ही तय करेगा। शाम के समय पंखुड़ी के विल पर पंखुड़ी, जिसने अब बहुत ही शादी से कपड़े पहन लिए थे, उसने एक बहुत ही प्यारी सी साड़ी पहनी हुई थी, बालों का एक बन बना लिया था। वो किचन में खाना बना रही थी। वही समीर उस काउंटर पर बैठा हुआ था। मामा, आपको कभी डर नहीं लगता क्या? पंखुड़ी अपनी प्यारी सी मुस्कान देती है और समीर का नाका खींचते हुए, किसने बोला आपकी मामा को डर नहीं लगता? मामा को भी डर लगता है, लेकिन माँ अपने डर पर काबू पा की है बच्चा, और आप भी ध्यान रखना ज़िंदगी में जहाँ पर आप गलत हो वहाँ पर भले ही डर जाना, लेकिन जहाँ पर आपको पता है कि आप ईमानदार हो, सच्चे हो, वहाँ पर कभी भी किसी से मत करना। अरे वाह, सीईओ पाखी कपूर, किसका सब हार्टलेस बोलते हैं, वो यहाँ पर अपने बच्चों के लिए ऐसे प्यार से खाना बना रही है। Not bad, not bad. बाहर से आ रही एक आवाज़ उन दोनों माँ बेटे का ध्यान खींचती है। पंखुड़ी उस तरफ देखती है जहाँ पर एक हैंडसम सा दिखने वाला लड़का खड़ा था, जिसकी गोद में एक छोटी सी प्यारी सी बच्ची थी जो अपनी आंखों को छक्का छक्का कर पंखुड़ी को देख रही थी। पंखुड़ी उसके पास जाती है और उसको अपनी गोद में ले लेती है। वही समीर अब उस लड़के की गोद में चला जाता है। लगता है हमारी गुड़िया ने हमें बहुत मिस किया। पंखुड़ी की बात पर हो छोटी सी लड़की अपनी आंखें जल्दी से हाँ हाँ में हिला देती है। ये देखकर पंखुड़ी को हंसी आ जाती है। वही उसको इस तरह से स्माइल करता देखकर उस शख्स की आंखों में भी उसके लिए एक अजीब भावनाएं थी जिसे वो पंखुड़ी के नोटिस करने से पहले ही छुपा लेता है।
वही समीर उसे शख्स का ध्यान अपनी तरफ खींचते हुए, पापा आप लगता है इस जूही के चक्कर में अपने शहर को भूल गए, आपको पता है मैं आज आपकी चॉकलेट कितनी मिस की। अरे मेरा प्यारा सा बच्चा, ऐसा हो सकता है कि कभी आपके वीर पापा आपकी चॉकलेट भूल जाए नहीं ना। ये बोलकर वीर उसको एक चॉकलेट दे देता है जिसे पाकर खुश हो जाता है। वही पंखुड़ी अपना सिर हिला देती है।
दूसरी तरफ इंडिया में शेखावत विला में सरला जी जिनके हाथ में पाखी की एक तस्वीर और आंखों में आंसू थे, वह पाखी की तस्वीर पर हाथ फैलाते हुए, बेटा माना कि आप हमसे छोटी छोटी बात पर गुस्सा हो जाती थी, हमेशा अपने बात मनवाई थी, लेकिन ऐसे कोई करता है क्या? अब तो आप हमें देखना ही बंद हो गई, आप हमसे इतनी दूर चली गई कि जहां पर हम आपको वापस ना तो देख पाएंगे ना छू पाएंगे।
पीछे से सूरज जी आते हैं और अपनी पत्नी के कंधे पर हाथ रख लेते हैं तो सरला जी उनकी कमर को हैक कर कर रोने लग जाती है। कोई बात नहीं सरला जी, आप अगर ऐसे रोएंगे तो सोचिए बाकी जहां कहीं भी होगी आपको इस तरह से देखकर क्या खुश हो गई नहीं, उसे बहुत दुख होगा जब उसकी प्यारी सी सासू माँ इस तरह से रो रही होगी, दुखी होगी। तुम मुझको दुखी करने वाली भी तो वही है ना, पता नहीं वह मनहूस रात क्यों की आई हमारी जिंदगी में, हमारी बच्ची रात को घर से निकली और वापस कभी आई ही नहीं, ना जाने क्या हुआ क्या नहीं, बस एक खबर आई कि पाखी अब इस दुनिया में नहीं है। हमें तो हमारी बच्ची की लाश को आखिरी बार देखने का भी सौभाग्य प्राप्त नहीं हुआ, पहले ही हॉस्पिटल में आग लग गई और हमारी बच्ची उन हजारों लोगों के साथ वहीं पर।
सूरज जी सरला जी का चेहरा अपने हाथ में पकड़ते हैं और उनके आंसू को साफ करते हुए शांत हो जाए। सर जी शांत, जो हमने खोया है वह बहुत ज्यादा कीमती है, लेकिन आपको खुद को संभालना होगा, अपने लिए नहीं तो अपनी बच्ची के लिए। आपको पता है ना कि वह कल आने वाली है। सरला जी हाँ में सिर हिला देती हैं। सूरज जी उनके माथे पर किस करते हैं और उनको वैसे ही सुला देते हैं। आंखें तो उनकी भी नम हो चुकी थी, वह भी अपने मन में।
आप सब तो शुरू कर अपना दुख साझा कर लेते हो, लेकिन हमारा क्या, हमने तो उसे बचपन से अपने हाथों में खिलाया था, उसके हर नखरा उठाए थे, हम पर क्या बीतेगी। और सबसे ज्यादा तो राठौर परिवार पर, उन्होंने तो अपने घर की जान ही को दी। जब से पड़ी गई है तब से पूरा परिवार एक अजीब से मातम में डूब गया था। ये तो अच्छा है कि वरुण आ गया जिसे पाखी की थोड़ी सी कमी पूरी कर दी, वरना न जाने क्या हो जाता उसे दिन। ये बोलकर सूरज जी के सामने उसे दिन की यादें आती है। चलिए थोड़े से फ्लैशबैक की ओर। जैसे ही पाखी का एक्सीडेंट हुआ और उसे वो अस्पताल में ले जाया गया तो जो डॉक्टर पाखी का चेकअप किया था वह मानव का दोस्त ऋषि था। ऋषि ने मानव को पाखी के बारे में बता दिया। सब जैसे ही अस्पताल में पहुंचे तो वहां पर एक तेज धमाका हुआ। उन लोगों को अंदर जाकर पाखी को देखने का भी मौका नहीं मिला। उससे पहले ही वो पूरा हॉस्पिटल आज की लपट में गिर गया था। उसे दिन सबकी जिंदगी में एक अलग सा मोड़ आ चुका था। धीरज जी और प्रतीक जी जो पहले हंसते मुस्कुराते रहते थे अब वो बिल्कुल शांत हो चुके थे, बिल्कुल किसी गहरे समुद्र की तरह। वही कुसुम जी और निर्मला जी को तो इतना बड़ा सदमा लगा था कि वो दोनों ही कोमा में जा चुकी थी।
सरला जी और सरिता जी का भी कुछ अलग हल नहीं था, जहां पर सरिता जी ने पाखी को जन्म दिया था, कहीं सरला जी ने भी पड़ी को अपने बच्चों की तरह ही पल था। उन्होंने भी अपनी जिंदगी की वह रोशनी को दी थी। सदमा तो उनका भी काम नहीं था, लेकिन उन्होंने संभाल लिया खुद को, क्योंकि सूरज जी और अभिजीत जी उसे मुश्किल समय में उनकी हिम्मत बनकर आए। सावन जी और सोनिया जी ने शेखावत कॉरपोरेशन तो वही जीवन जी और बिना जी ने राठौर कंपनी की सारी बागडोर संभाली थी। अग्नि भी पहले की तरह हंसता मुस्कुराता नहीं था, अब वो बहुत ही सीधे तरीके से अपना काम करता है और रात को अपने भाई को सही से उसके बिना में चला आता था। वही पंखुड़ी के मेला में मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती हो तुम। क्यों आई मेरी जिंदगी में, मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी। नफरत है मुझे तुमसे, नफरत। माँ बनने के लायक नहीं तुम। आज एक तेज आवाज के साथ एक लड़की जो कि अपने बिस्तर पर आराम से सो रही थी वह उड़ती है। उसका पूरा चेहरा पसीने में भीगा हुआ था, उसकी आंखें सपने में भी रोते समय लाल हो चुकी थी और उनसे छछर आंसू बह रहे थे। उसका पूरा शरीर कांप रहा था। वह अपनी नजरें इधर उधर कर कर कुछ ढूंढने की कोशिश करती है, लेकिन उसको वह नहीं दिखता। तो वह लड़की फिर से एक चीज मारती है। तो कौन है ये लड़की और क्या सच में पाखी रणविजय और सबकी जिंदगी में चली गई? तो जानेंगे हमारे आगे आने वाले चैप्टर में। हो तो आपको आज के चैप्टर अच्छा लगा होगा और कमेंट करके जरूर बताना कि आपको क्या लगता है। अब आगे वो लड़की अभी भी जोर जोर से चलाई जा रही थी और अपने पास कुछ ना कुछ ढूंढ रही थी। तभी उसे कमरे का गेट खुलता है और वहां से एक शख्स अंदर आता है। वो जल्दी से उसे लड़की को अपने गले से लगता है और उसके बालों को सहलाते हुए, शांत शांत हो जाए, हम आपके पास हैं, सब कुछ ठीक है पंखुड़ी, शांत हो जाइए। पंखुड़ी अपनी भरी हुई आंखों से वीर के चेहरे की ओर देखती है और उसको इशारा करती है। उसकी आंखों का इशारा वीर समा चाहता है। वो उसको लेकर एक कमरे में आता है जहां पर समीरा आराम से सो रहा था। पंखुड़ी अपने बच्चों को अपने गले से लगा लेती है और उसके पूरे मुंह को चूमने लग जाती है। समीर भी नींद में कसमस आ जाता है तो पंखुड़ी उसको चूमना बंद करती है और उसके अपने सीने से कसकर लगा लेती है। वीर उसके कंधे पर हाथ रखते हुए अंडस्को, पंखुड़ी हमें नहीं पता कि आपके अतीत का ऐसा कौन सा वो दर्दनाक हिस्सा है जिस वजह से आप आज भी यूं हर रात उठ करती है। ये जो बुरे सपने हैं, हमने कितनी कोशिश की है कि आपको ना आए, लेकिन ऐसा लगता है कि शायद इन जख्मों के लिए कोई दवा बनी ही नहीं है। कुछ जख्म ऐसे होते हैं जिनकी दवा चाह कर भी नहीं बन सकती, ना ही उनको कभी वक्त भर सकता है। पंखुड़ी, जब तुमने नहीं जिंदगी शुरू कर ही ली है तो किसी को अपनी जिंदगी में आने का मौका दो शायद। वीर की आवाज़ सुनकर पंखुड़ी उसको अपनी बहुत ही डरावनी नज़रों के साथ रहती है, जिस वजह से वीर चुप हो जाता है और समीर के रूम से बाहर आ जाता है। वही पंखुड़ी समीर को अपने गले से लगाए हुए है, अपने रूम में आ जाती है और बेड पर लेट जाती है।
वह समीर के माथे को एक बार फिर से चूमती है और उसके बालों को सहलाने लगा जाती है।
एक नई पहचान, नए हम, नए रिश्ते, नया संसार, लेकिन अगर बदला नहीं तो वह हो आप, आपकी बातें, आपका धोखा, आपकी नफरत।
पंखुड़ी की आंखों से एक आंसू उसकी गाल से नीचे टपक पड़ता है। वो अपने आंसू को अपने हाथ में लेती है और उदासी से हंसी हंसते हुए, यह आंसू आपने बोला ना था ना कि पाखी मुझे तुम्हारी आंखों में आंसू अच्छे लगते हैं, तो देखिए आपकी वजह से आपकी पाखी की आंखों में आंसू आ गए। अब यह आंसू हर रात आते हैं, जब भी मुझे मेरा अतीत याद आता है तब यह आंसू आते हैं। पंखुड़ी वैसे ही रोते रोते सो जाती है। यह उसका हर रात का था। दिन पहले ही वो एक मजबूत business women, heartless women Pankhuri Kapoor थी, लेकिन रात आते ही वो पाखी बन जाती थी, पाखी राठौड़ या फिर बोले पाखी शेखावत।
जी हाँ, आपने से हमारे कुछ दोस्तों का शक बिल्कुल सही था। हमारी पंखुड़ी और कोई नहीं बल्कि हमारी बाकी है, जिसने इन तीस सालों में अपनी मेहनत के साथ का एसपी जाने के समय और अपने नाम से एक छोटी सी कंपनी शुरू की थी, लेकिन आज वह पूरी दुनिया की नंबर वन कंपनी में से एक है। सबकी आंखों में एसपी कंपनी की सीईओ के लिए बहुत आसान है, लेकिन किसी ने थी उसे सीईओ का चेहरा नहीं देखा सिवाय उसके अंदर आने वाली कंपनियों के।
अगली सुबह पंखुड़ी उठाती है और तैयार होने चली जाती है। वो एक बिजनेस सूट पहन लेती है और बाहर आकर समीर को देखते हैं जो बेड पर बैठकर अपनी आंखों को मसल रहा था। उसको देखकर ही पंखुड़ी में से पड़ी आ जाती है। वो प्यार से अपने बच्चों के पास जाती है और उसको अपने गले से लगा लेती है। समीर भी अपनी माँ के गले के आसपास अपनी बाहों का हार बना लेता है और उसकी गाल पर किस कर लेता है। पंखुड़ी मुस्कुरा देती है और उसको भी प्यार कर लाती है। वो सब लोग नाश्ता करते हैं और पाखी अपने ऑफिस में चले जाते हैं क्योंकि आज कुछ खास डील होने वाली थी या फिर उसकी जिंदगी सबसे ज़्यादा बदलने वाली थी। अंडरस्को और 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 वहीं दूसरी तरफ इंडिया में रणविजय अपने सिर पर हाथ रखते हुए उठना है क्योंकि उसके सिर में बहुत तेज दर्द हो रहा था। यह उसके लिए कुछ नया नहीं था। अग्नि जो कि अभी अभी वहां पर आया था वो एक गिलास नींबू पानी का उसको देता है। भाई आप इस तरह से क्यों बन गए, छोड़ दीजिए ना पीने की आदत, आपको पता है ना ये शराब आपके अंदर ही अंदर खा रही है। रणविजय उदासी से हंसी हंसते हुए, पागल ये तो मेरे दर्द की दवाई है और तू बोल रहा है कि मैं अपनी दवाई को छोड़ दूं। मुझे अच्छा लगता है ऐसे नशे में रहना क्योंकि इससे मैं पूरी दुनिया से अलग हो जाता हूँ। अग्नि अपनी आंखों में आंसू भरते हुए, लेकिन भाई दुनिया से अलग होते होते आप तो हम सब से भी अलग हो गए, आखिर हमारा क्या कसूर था? मैं किसी से अलग नहीं हुआ था, मुझे अलग किया गया है। अग्नि तुझे भी अच्छी तरह से पता है। लेकिन भाई वो सब एक मिसअंडरस्टैंडिंग थी, आपको पता है ना कि पापा और दादू पंखुड़ी भाभी के लिए।
रणविजय गुस्से से अपने हाथ में पड़े ग्लास को जमीन पर फेंकते हुए अंडरस्को नाम मत लो उसे लड़की का मेरे सामने, उसे लड़की की वजह से मेरी पूरी जिंदगी तबाह हो गई, मेरे अपनों की खुशियां तबाह हो गई और सुबह सुबह उसे मनहूस का नाम लेकर मेरी सुबह खराब मत करो, चले जाओ अपनी यहाँ से।
ये बोलकर वो अपने बाथरूम में फ्रेश होने चला जाता है। वही अग्नि भी अपनी नमकों के साथ वहां से चला जाता है। अग्नि जब शेखावत जिला में आता है तो सूरज जी उसे सख्त आवाज में, हमने आपसे कितनी बार कहा है कि आप उनके पास यूँ रोज रोज रिश्तों की दुहाई लेकर मत जाया कीजिए, जब उनको ही रिश्तों की कदर नहीं है, वही सब कुछ भूल चुके हैं तो फिर आप क्यों उनके पास बार बार जाते हो?
अग्नि अपने पापा की तरफ़ मुड़ता है और उनको गले से लगा लेता है। वह अपने आंसुओं को बहते हुए अंडस्को, पापा किसकी बुरी नज़र लग गई हमारे घर को, हम सब लोग कितने खुश थे जब से भाभी इस घर से गई है। ऐसा लग रहा है कि जैसे वह अपने साथ इस घर की खुशियाँ ले गई है। भाई ने अपने आप को न जाने कौन सी दीवार में कैद कर लिया है कि वह वहाँ से बाहर नहीं आना चाहते और न जाने क्यों वह भाभी से इतनी नफरत करते हैं।
सूरज जी अपने बेटे का सिर हिलाते हुए अंडस्को, बेटा कुछ चीज़ों का कुछ राजों का राज रहना ही अच्छा है, क्योंकि हर किसी का अतीत अच्छा नहीं होता, वैसे ही बहुत सारे राज ऐसे होते हैं तो बहुत कुछ तबाह हो सकता है। तभी वहाँ पर छोटे से वरुण की किलकारी गूंजती है, जो कि भगत भगत सीधा उन दोनों से टकरा जाता है और अपनी नाक को सहलाते हुए बहुत ही क्यूट तरीके से।
नानू मामू, आपको किसने बोला है कि आप ऐसे वरुण के रास्ते में बीच खंबे की तरह खड़ा, आपको इतना भी नहीं पता कि आपके घर में बच्चा है, उसको खेलने की जरूरत होती है, आप ऐसे रास्ते में दोनों क्यों खड़े हो? आपकी वजह से वरुण की नाक को चोट लग गई, देखना अगर मेरी नाक बड़े होकर खराब दिखे ना तो कोई लड़की मुझसे नहीं पटेगी और फिर आपको आपकी बहू भी नहीं मिलेगी। सूरज और अग्नि अब अपना रोना छोड़कर नीचे देखते हैं, जहां पर वरुण गुस्से से लाल पीला हुआ खड़ा था। हालांकि वह उनको गुस्सा जता रहा था, लेकिन वह इतना ज्यादा क्यूट लग रहा था ना कि दोनों को ही उस पर प्यार आ जाता है। सूरज नीचे बैठते हैं और उसके छोटे से कान को मरोड़ते हुए अंडस्को, अच्छा अभी जमीन से यूज नहीं हो आप और बातें फल तोड़ने की कर रहे हो, वह बेटा वह आखिर संगति का किसका असर पड़ रहा है आप में जो अभी से इतनी बड़ी बड़ी बातें करने लगे हो।
वरुण अपने कान को छुड़वाते हुए और बहुत ही क्यूट तरीके से अंडस्को, मुझे ना खुशबू मासी बोलती है कि अगर मैं ऐसे ही क्यूट नहीं रहा ना तुम मुझको बड़े होकर कोई गर्लफ्रेंड नहीं मिलेगी और ना ही मेरी शादी होगी। जैसे शौर्य भाई हमेशा गुस्से गुस्से से सलूशन रहते हैं ना, मुझे वैसा बिल्कुल ही। सूरज जी अपना सिर हिलाते हैं और खड़े हो जाते हैं। वही अग्नि अपने क्यूट से भांजे को अपनी गोदी में उठाते हैं, उनको लेकर डाइनिंग टेबल पर आ जाते हैं जहां पर रोशनी पहले से मौजूद थी। इन तीन सालों में सबने रोशनी को माफ़ कर दिया था और वरुण को भी पूरे दिल से अपनाया था। हालांकि सभी को कोई सीरियस वाला गुस्सा तो नहीं था, लेकिन वह होता है ना कि जब अपने परवरिश पर सवाल उठे, जब अपना सर अपने ही बच्चे नीम कर जाए तो हमें थोड़ा सा दुख होता है। बस इस तेज अवस्था में सोनिया जी ने फैसला ले लिया था, जिसका खामियाजा बेचारी पाखी को भुगतना पड़ा। वहीं दूसरी तरफ मेहरा कॉरपोरेशन में रौनक, शेखर, मोहित और रणविजय चारों वहां पर बैठे हुए थे। रौनक बहुत ही सीरियस अंदाज में, रणविजय तुमको पता है ना कि आज शाम को बहुत जरूरी मीटिंग है, इस वजह से हमें बाहर जाना होगा।
शेखर उसे देखते हुए अंडरस्को, क्या यह उसी मिस्टीरियस सीपी कॉरपोरेशन की सीईओ के साथ होने वाली मीटिंग नहीं है?
मोहित उनको जवाब देते हुए, जी हाँ, यह मीटिंग उनके साथ ही होने वाली है, क्या हम बोले कि वह हमारे खिलाफ खड़ी होने वाली है?
को तीनों मोहित को देखते हैं तो मोहित उनको एक फ़ाइल दिखाते हुए जिस प्रोजेक्ट के लिए हमने शाम को जाना है ना उस प्रोजेक्ट में वो मिस्टीरियस सीईओ भी आने वाली है। आपको पता है वो जिस भी प्रोजेक्ट में गई है उसको उसने अच्छे से हासिल कर लिया है कि उसका अच्छा खासा रिकॉर्ड है, उसको जो चाहिए उसको वो चाहिए ही होता है। रणविजय जो कब से खामोश था वह भी उसे फ़ाइल को देखा है, उसको भी यह प्रोजेक्ट अच्छा लगा और उसकी बीएफ की बन चुका था। वो अपनी कोल्ड आँखों से उन सबको देखते हुए रिकॉर्ड होते ही है टूटने के लिए और अब इस प्रोजेक्ट को पाना रणविजय शेखावत की जिद है और सबको पता है कि मैं भी अपने जिद को पुगाने के लिए एक नंबर का जिद्दी हूँ। ये बोलकर वो वहाँ से चला जाता है, वही थोड़ा सा नर्म चेहरा बनाते हुए पहले के जैसे कब होंगे। कोई बात नहीं छोटे, जो विजय ने अपने आसपास ये दीवार बना रखी है ना वो जल्दी टूटेगी, मुझे भरोसा है। अगर पाखी चली गई तो क्या हो गया, पाखी की तरह कोई ना कोई आएगा जो उसकी इस दीवार को तोड़ेगा, उसको फिर से पहले जैसा बना देगा। वो तीनों एक गहरी सांस लेते हैं और एक ऐसी चकते हैं। Underscore time change meeting hall में रणविजय, शेखर, रौनक और मोहित यहाँ पर पहुँच चुके थे। उनके साथ साथ बहुत नामी ग्रामी कंपनियों के मालिक भी आए हुए थे। वो सभी इंतजार कर रहे थे तो उसे मिस्टीरियस सीईओ का तभी उसे मीटिंग हॉल का गेट खुलता है और वहाँ से एक दमदार पर्सनैलिटी और एक खास तरह का और कैरी किया एक शख्स अंदर आता है, जो कोई और नहीं बल्कि पंखुड़ी कपूर थी। पूरे मीटिंग हॉल में पहले से ही अंधेरा कर चुके थे तो किसी को भी एक दूसरे की शक्ल नहीं दिख रही थी। वो अपने ही में मगर शेर के कदमों के साथ अपनी सीट पर आती है। उसकी सीट रणविजय से गुजर कर उसकी साइड में थी। जैसे ही वो सीट की तरह से गुजरती है तो उसको एक अजीब सा एहसास होता है, एहसास महसूस होता है। तो कैसा रिएक्ट करेगा रणविजय पाखी को पूरे तीन साल बाद अपने सामने देखकर? क्या रणविजय के सामने पाखी पंखुड़ी बन पाएगी? क्या वो अपनी इस तुसी पहचान के जन विजय के सामने बच पाएगी या फिर वो बन जाएगी जिंदगी वही मासूम छिपा की? देखेंगे हमारे कल के एपिसोड में। प्लीज चैनल को subscribe and like comment share करें।